सो फ्रेंड्स, आज के इस अपडेट में हम लोग एक और न्यू VACANCY की जानकारी डिस्कस करेंगे। देख सकते हैं विज्ञापन यहाँ पे जारी कर दिया गया। इसमें वेरियस अलग-अलग पोस्ट यहाँ पे रहने वाली हैं। इसमें दोस्तों स्टाफ नर्सेस, लैब टेक्नीशियंस, साथ ही साथ PHARMACIST, इसके साथ साथ Nursing असिस्टेंट, इसके अतिरिक्त यहाँ पे कंपाउंडर और DRESSER जैसी पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गई। कुल मिला के इसमें जो है पचास पद इसमें यहाँ पे शामिल किए गए। और आप सभी को बताना चाहता हूँ, ये जो VACANCY यहाँ पे जो रिलीज़ हुई पुलिस विभाग मीन्स POLICE DEPARTMENT की तरफ से रहने वाली है। ये नोटिफिकेशन देखिए छः अक्टूबर को अभी रिसेंटली ये विज्ञापन ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे दे दिया गया। सबसे पहले आप सभी लोग ये जानें, ये जो VACANCY यहाँ पे जो रिलीज़ हुई स्वास्थ्य विभाग की अलग-अलग पोस्ट पे लिखा है पुलिस मुख्यालय छत्तीसगढ़। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ पुलिस की तरफ से ये VACANCY विज्ञापन आ चुका है। मेल नर्स की VACANCY है, फीमेल नर्स की VACANCY है, lab technician, pharmacist, nursing assistant, compounder, dresser, ये कुल मिला के पचास पद तक, तकनीकी टेक्निकल जो है कैडर के अंतर्गत ये पोस्ट इसमें रहेंगी। अब बात करते हैं जो रिक्त पदों का विवरण है। जल्दी से मैं आपको यहाँ पे संख्या बता देता हूँ कितनी पोस्ट है। तो पचास पद है कुल मिला के, जिसमें से मेल नर्स के दस पद इसमें शामिल किए गए। इसके बाद फीमेल नर्स के इसमें यहाँ पे चार पद हैं। इसके बाद लैब टेक्नीशियन का एक पद है। इसके बाद PHARMACIST के तेरह पद हैं। इसके बाद Nursing असिस्टेंट इसमें सात पद हैं। कंपाउंडर के इसमें यहाँ पे बारह पद हैं और DRESSER के इसमें जो है देख सकते हैं तीन पद इसमें अलग से शामिल किए गए। और unreserved, S C, S T, O B C ये सभी एक कैटेगरीज में इन वैकेंसीज को डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पे कर दिया गया। कुल मिला के ये पचास पद इसमें आप पर रहने वाले हैं। और दोस्तों सेवन सी पी सी पे मैट्रिक्स वेतन आपको पर मंथ बेसिस पे ही आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। इसकी डेट्स बता दी गई हैं। बीस अक्टूबर से फॉर्म भरना यहाँ पे शुरू होंगे और तीस नवंबर तक इसके आवेदन करने की लास्ट डेट है। और ऑनलाइन जो है इसमें आपको यहाँ पे फॉर्म आपको यहाँ पे फिलअप करना है। और यहाँ पे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट बता दी गई है, तो इसके माध्यम से आप लोग अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे। और जो भी आपकी भर्ती का केंद्र है ये भी आपको इसमें यहाँ पे बता दिया गया। सेवन सी पी सी पे मैट्रिक्स वेतन जो है लेवल सेवन इसमें आपको मिलेगा अ, अ, तीन पोस्ट के लिए, जो कि मेल नर्स, फीमेल नर्स और लैब टेक्नीशियन है। बाकी के C P C pay matrix level four आपको यहाँ पे वेतन इसमें यहाँ पे दिया जाएगा। इसमें एज लिमिट बता दी गई है अठारह से तीस वर्ष आपके यहाँ पे उम्र हो। और जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी है S C, S T, O B C, आपको पाँच वर्ष की आयु में आपको इसमें यहाँ पे छूट मिलेगी, एज में आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलेगा।
देख लेते हैं इसके बाद और जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, मेल नर्स की पोस्ट के लिए बारहवीं कक्षा पास हो बायोलॉजी सब्जेक्ट में और तीन वर्ष का मेडिकल पाठ्यक्रम छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। Bsc Nursing कैंडिडेट्स अप्लाई करें। और देखिए तीन वर्ष यहाँ पर छः महीने का जो आपका Gnm का कोर्स रहता है ये कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें ट्रेनिंग कोर्स भी आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। तीन वर्ष का जनरल Nursing ट्रेनिंग का आपके पास ये कोर्स होना चाहिए और Nursing काउंसिल में आपको इसमें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। इसके बाद फीमेल नर्स की जो पोस्ट है इसमें भी आपको ट्वेल्थ क्लास पास होना ज़रूरी है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में। और छत्तीसगढ़ शासन में आपके पास यहाँ पे काउंसिल में ये आपकी क्वालिफिकेशन होना चाहिए। चार वर्ष का Bsc Nursing कोर्स है, बिल्कुल अप्लाई करें। तीन वर्ष यहाँ पे छः महीने का आपको यहाँ पे Gnm का ट्रेनिंग कोर्स है या फिर तीन वर्ष का आपके पास यहाँ पे पाठ्यक्रम है, Gnm का डिप्लोमा है, वो कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और छः महीने की इंटर्नशिप भी आपसे यहाँ पे मांगी जा रही और Nursing काउंसिल छत्तीसगढ़ में आपको इसमें रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। लैब टेक्नीशियन के लिए आपको ट्वेल्थ क्लास पास होना ज़रूरी है बायोलॉजी सब्जेक्ट में और इसमें पैथोलॉजी का टेक्नीशियन का कोर्स आपसे मांगा जा रहा है और डिप्लोमा भी है, तो D M L T B M L T candidates इसमें अप्लाई करें और इसमें आपको काउंसिल का रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। पैरामेडिकल काउंसिल में आप लोग रजिस्टर्ड भी रखते हो। Pharmacist के लिए भी बात कर लेते हो तो ट्वेल्थ क्लास पास हो बायोलॉजी सब्जेक्ट में और Pharmacist का डिप्लोमा कैंडिडेट्स अप्लाई करें और इसमें आपको जो है काउंसिल का रजिस्ट्रेशन फार्मेसी काउंसिल में होना चाहिए। Nursing असिस्टेंट की पोस्ट है, ट्वेल्थ क्लास आप लोग पास हो, एक वर्ष का आपको पैरामेडिकल कोर्स आपसे मांगा जा रहा है जो कि छत्तीसगढ़ शासन द्वारा अधिकृत हो और पैरामेडिकल वर्कर का आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। कंपाउंडर की बात करें तो इसमें आपको ट्वेल्थ क्लास पास होना जरूरी है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में और Pharmacist का डिप्लोमा आपके पास यहाँ पे होना चाहिए, फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए। इसके बाद ड्रेसर की पोस्ट है, ट्वेल्थ क्लास पास हो बायोलॉजी सब्जेक्ट में और एक वर्ष का ड्रेसर का पाठ्यक्रम आपके पास यहाँ पे कोर्स ये होना चाहिए जो कि स्वास्थ्य संस्था से मान्यता प्राप्त यहाँ पे हो। तो ये जानकारी इसमें मैंने आपको यहाँ पे दी। यदि आपके पास अनुभव है तो अनुभव के अंक जो है इसमें आपको यहाँ पे दिए जाएंगे, इसका बेनिफिट आपको इसमें यहाँ पे मिलने वाला है। तो इन वैकेंसीज़ के लिए आप लोगों को अप्लाई करना है। ये पूरा पीडीएफ फाइल आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मिल जाएगा। छत्तीसगढ़ पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट है और 20 अक्टूबर से ये फॉर्म भरना यहाँ पे शुरू हो जाएंगे और लास्ट डेट के बारे में जानकारी देता हूँ तो 30 नवंबर रात के 12 बजे तक का समय है। और इसके लिए फॉर्म फिलअप करने की फ़ीस आपको बता दी गई, दो सौ रुपये का ये फ़ीस का पेमेंट करना है। और एस सी एस टी जो कैंडिडेट्स हैं आपको एक सौ पच्चीस रुपये का ये आपको फ़ीस का पेमेंट आपको यहाँ पे करना होगा। तो VACANCY की इन्फॉर्मेशन जो भी थी यहाँ पे मैंने यहाँ पे कवर की और छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के अंतर्गत ये VACANCY निकाली गई। जो भी क्वालिफिकेशन है छत्तीसगढ़ शासन के अंतर्गत आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। जो भी रजिस्ट्रेशन मांगा जा रहा है ये भी छत्तीसगढ़ काउंसिल के अंतर्गत आपके पास यहाँ पे हो, तभी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें और अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को इस वीडियो को आपको यहाँ पे शेयर कर दें, जितने भी कैंडिडेट्स आप लोगों के जो है ये क्वालिफिकेशन रखते हैं और छत्तीसगढ़ के जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो इस वीडियो को आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, आगे की वैकेंसीज की जानकारी के लिए और अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें और स्वास्थ्य विभाग की आगे आने वाली All india vacancy की जानकारी आगे भी पाते रहें। Thank you so much.